नमस्कार, live लगातार देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ शिवेंद्र। छात्रवृत्ति से वंचित छात्र पिछले कुछ समय से लगातार आंदोलनरत थे। वो मांग कर रहे थे कि छात्रवृत्ति पोर्टल को फिर से खोला जाए। इस मामले में एक बड़ी खबर सामने आई है, जिस बारे में जानकारी देने के लिए हमारे साथ हमारी सहयोगी चुलबुल हैं। आइए उनसे जानते हैं कि क्या खबर आई है सामने। जी चुलबुल।
लगातार कुछ दिनों से अभी B.Ed के खासकर छात्र हैं जो लगातार मांग कर रहे थे कि पिछले वर्ष मतलब सत्र 2020-21 के लिए ई कल्याण पोर्टल को जो राज्य सरकार का है उसे कुछ समय के लिए ही खोला गया था, तो नामांकन प्रक्रिया में देरी के वजह से वो पोर्टल पे अप्लाई नहीं कर पाए थे, जिसके वजह से हज़ारों स्टूडेंट्स उससे वंचित रह गए थे। तो उनका मांग लगातार सर, अ, सरकार से था कि सत्र 2020-21 के लिए पोर्टल को फिर से खोल दिया जाए, पर आ, सरकार ने उस उनकी मांगों को ध्यान में रखा या नहीं उसका हमें नहीं पता, पर सरकार ने सत्र 2021-22 के लिए पोर्टल को खोल दिया था, जिसके बाद उनमें आक्रोश और बढ़ गया। उनका कई स्टूडेंट संघ और आ, मतलब जितने भी स्टूडेंट संघ हैं उन्होंने समर्थन देते हुए कहा कि सरकार की साजिश है कि वे, वे इन स्टूडेंट्स को पिछले साल के भी स्कॉलरशिप से वंचित रखना चाहते हैं और इस साल के भी स्कॉलरशिप से। पर लगातार उनके विरोध विरोध और धरना प्रदर्शन को देखते हुए कल्याण मंत्री चंपई सोरेन ने आदेश जारी किया है कि इन स्टूडेंट्स के लिए पिछले सत्र का भी पोर्टल खोल दिया जाएगा, जिसके जिससे वे इस साल के छात्रवृत्ति के साथ ही पिछले सत्र के छात्रवृत्ति के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं।
तो बिल्कुल ये वाकई बड़ी खबर है छात्रों के लिए, ये छात्रवृत्ति पोर्टल का फिर से खुल जाना। और इस खबर को लगातार डॉट इन और live lagatar लगातार फॉलो कर रहा था और आपको इसके हर एक पहलू से रूबरू करा रहे थे हम कि क्या कुछ इसमें हो रहा है, छात्र क्या कह रहे हैं, उनकी क्या मांग है, क्या कार्रवाई हो रही है। ऐसे में आज इस खबर का आना वाकई एक बड़ी खबर है और खुशी की बात है, क्योंकि गरीब छात्र जो थे उनके सामने एक संकट था कि वो पढ़ाई कैसे करेंगे। तो आज की खबर में इतना ही। जुड़े रहें live लगातार के साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।